हेलो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मेरे यहाँ कल, आज तो फ़र्स्ट मई है, कल इतनी Aandhi tufan आई फ्रेंड्स, क्या बताओ हेल स्टॉर्म हुआ और मुझे ना कुछ काम करना था, मैं यहाँ पर कुछ काम कर रही थी। वो देखिए एक प्लांटर मेरे बाउंड्री वॉल के ऊपर था, वो गिर गया। यहाँ पर इतनी ज़ोर ज़ोर से हवा चली कि मेरा प्लांटर, वो देखिए अरिका पाम भी गिरा हुआ है। तो कुछ देर पहले और भी ज़ोर ज़ोर से हवा चल रही थी और मैंने साउंड म्यूट करके ये म्यूट कर दिया क्योंकि मैं कुछ बोलती तो आपको सुनाई में नहीं देता, इतनी आवाज़ आ रही है, मतलब आ रही थी। तो हेल स्टॉर्म भी यहाँ पे हुआ है, ये देखिए। तो बहुत ज़्यादा मुझे कल इतनी तकलीफ़ हुई फ्रेंड्स, क्योंकि मैं कुछ काम भी कर रही थी garden में, क्लीनिंग का काम, उसके लिए मैं अलग से वीडियो बना रही थी, लेकिन अचानक से वो वीडियो भी मैं बनाई, वो भी मैं बाद में आपके साथ शेयर करूँगी। तो इस तरह से इतनी मतलब कल हमारे यहाँ इतनी ज़ोर ज़ोर से हवा चली, मतलब थंडरस्टॉर्म हुआ, हेल स्टॉर्म हुआ और मेरे कुछ प्लांटर, कुछ नहीं दो प्लांटर बस टूट गया और एक भी प्लांट मेरा ख़राब हुआ नहीं है। Thank God एक भी प्लांट मेरा ख़राब हुआ नहीं है। लेकिन जब थोड़ा ये बारिश रुक गई थी और हवा भी बंद हो गई थी तब मैं ये वीडियो बनाई। और देखिए कुछ देर पहले मेरा ये प्लांटर प्लांट कितना हेल्दी दिख रहा था, अब ऐसा लग रहा है कि कीड़े कीड़े ने खाया है। ये देखिए एस्परागस के प्लांटर मेरा टूट गया है और ये जो पॉइंसेटी के पॉइंसेटिया के प्लांट भी कुछ ब्रांच टूट गया है। वो ब्रांच ब्रांच को भी ना मैं बाद में उस पॉट पे मैंने लगा दिया था, ठीक है। और ये देखिए ये जगह को मैं आ, बस क्लीन किया था अच्छे से, बस क्लीन करने के बाद इस तरह से फिर से गंदा हो गया। यहाँ पर सब प्लांटर मैंने रखा था, यहाँ से हटा के वो सारे प्लांटर इधर उधर मतलब ऐसा हो गया था हाल। तो उसके बाद मैं थोड़ा उसको उठाई और ये प्लांटर को भी मैं मतलब वीडियो बना रही तब उठाई थी। और ये देखिए ये, और ये मेरी और एक प्लांट जूनिपर के प्लांट, इतना बड़ा प्लांटर गिर गया है। और मेरे बालकनी में जो जो भी मेरे हैंगिंग प्लांटर था वो मैं कल रात को ही मैं आ, नीचे उतारा था। अच्छा हुआ था कि कल ही मैं ऐसा करके रखी थी। जब भी मुझे लगता है कि Aandhi tufan आने वाली है पह तो मैं पहले ही ना मतलब वो नीचे उतर कर रखती हूँ। बस एक प्लांटर रह गया था, ये इसमें छोटा सा कुछ कटिंग्स मेरा वो है टेंगल हार्ट के। और ये टेरेस garden है देखिए। और जब मैं टेरेस के ऊपर गई थी कल देखने के लिए और मुझे तो मतलब इतना बुरा लगा, लेकिन अच्छा हुआ कि एक भी मेरे टेरेस के ऊपर ना एक भी प्लांटर ख़राब नहीं हुआ। ये मेरा जो टोपियरी मयूर का शेप दिया था वो भी गिर गया था और अच्छा हुआ कि टूटा नहीं है प्लांटर मेरा प्लांट भी। और ये तो एकदम पॉट से बाहर आ गया मेरा ये प्लांट।
और पानी पानी हो गया बिल्कुल। ये देखिए मेरा टेरेस garden. और बहुत मुझे काम करना पड़ा। जब ऐसे Aandhi tufan आती है उसके बाद garden में इतना काम हो जाता है और बहुत मतलब मुझे थकन हो गई थी, क्योंकि अकेले में अकेले में ही मैं सब कुछ करती हूँ। मेरा बहुत बड़ा जो प्लांट है ये देखिए, ये नाग चंपा प्लूमेरिया के प्लांटर भी इस तरह से गिर पड़ा था। और मेरा वो ड्रैगन फ्रूट के प्लांट ठीक है, मतलब गिरा नहीं है। ये मेरा लेमन का प्लांट भी एकदम देखिए इस तरह से गिर पड़ा था। कुछ लेमन भी बस मतलब प्लांट से एकदम छूट गया। और ये मेरे जो क्रिसमस ट्री के प्लांट है, इसमें से भी कुछ प्लांट मतलब लीव्स टूट गया। लेकिन मेरा जो हैंगिंग प्लांटर मेरा वो बॉटल कंटेनर में जो भी प्लांट है और बॉटल कंटेनर, बस वो सब ठीक था, वो एक भी गिरा नहीं था। तो बस ये हुआ मेरे garden में कल।